नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल सनोडिया 91 पर मैं हूँ आपका दोस्त है बन्रक्षाक राजेंदर सनोडिया देखिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं और दोस्तों जैसा कि मैं आपके लिए डेली वीडियो लाता हूँ जिस पैटरन में आपके लिए डेली वीडियो लेकर आता हूं तो इसमें आपको इतिहास, भोगोल, संबिधान, अर्थसास्त्र, खेल, कला सलस्कृती, विबीद और जनरल साइंस सभी टापिक के कोश्चन देखने को मिलते हैं और इसके अलावा दोस्तों मैं आपको टापिक बाइस वीडियो भी देता हूँ जिसमें मैं आपको करेंट अपियर्स और इस्टेटिक जी के कबर करवाता हूँ तो आईए दोस्तों शुरुआत करते हैं कोश्चन नमबर एक से कोश्चन नमबर एक है अंतराश्टी मुद्राकोष की स्थापना कब हुई थी देखिए तब दोस्तों मैं आपको विश्यो के प्रमुक संग्ठन भारा था ना तब मैंने आपको बहुत अच्छे से बढ़ाया था ठीक है अब जिस स्टुजेंट ने उट वीडियो को देखा होगा तो उसको सारे संग्ठन रट गए होंगे तो अंतराष्टी मुद्राकोस की स्थापना कब हुई थी भाई साब अंतराष्टी मुद्राकोस की स्थापना होती है 1944 में ओफ्सन नमबर A इसका स्थापना होई थी अच्छा अगर आपसे पूछ ले कि अंतराष्टी मुद्राकोस अंतराश्टी मुद्राकोष को स्कार में IMF भी कहते हैं International Manatory Fund अंतराश्टी मुद्राकोष को हाँ पर है उसका हैट क्वार्टर कहा है उसका तै कै याद रखना वासिंटन DC और अमेरिका में है अच्छाब बर्तमान में इसमें कितने सदस्देश है तो 190 याद रखना 190 सदस्देश है बरतमान में और इसके बरतमान में अध्यक्ष कोन है तो किस्टा लीना जौर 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 बरतमान में अंतराश्टी मुद्राकुष की अध्यक्ष है ठीक है तो याद रहेगा अंतराश्टी मुद्राकुष की स्थापना 1944 में म ख्याल है बासिंटन डीसी अमेरिका में बरतमान में सदस देश 190 और बरतमान में अध्यक्षे क्रिश्टा लीना जोर्जीवा यह चार फैक्ट बहुत इंपोर्टेंट है और इन चार फैक्ट से बाहर कोश्चन नहीं जाएगा कोई भी बंडे एकजाम हो ठीक है कॉंस्टेव ली बार कि आप जी के पढ़ते होंगे टो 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 चिपको को अंदोलन जो अधर से समर्गे नित ःब पनलत antibiotic से समर्गेल फैक्ट कई किताब है कई प्रकार की बात है क्या माननकर के चलना है हमको वही चीज मान के चलना है दोस्तों जो लेटेस्ट पेपर में क्या होते हैं कोश्चन आते हैं और उनके आंसर जो उनकी जो आयो होता है ठीक है या जो मंडल होता वो मानता है ठीक तो चिपको आंदोलन इसको वाद रखना बन संदक्छर सम्दित है इसके सुरुवात 1973 च चेद नटार्कटिका के ऊपर पाया गया है इसको पाया गया वाइसेप अटार्क्तिका म anch приб dollars में एक चेद पाया गया और बीजों परत कहां पर पाय जाती है तो बाई distill का जो स्मताफ मंडल प्रत्वी तक पहुंचने से रोकती है च्छेद क्या है तो कारवन कहां होता है तो कारवन होता है आपके फ्रीज है ना और एसी मतलब ठंडी थंड़ी ठंड़क देने वाली चीज़ें है तीक है उसमा होता है यह प्रकार का प्रत्वी च्छेद कारवन है और सब्सक्रावन कहया है तो क्या होगा देंस from यहां पर देंसिटी 1 नहीं रहेगी बसका मना जाता है कमेंट करके बता दो वहना चलिए नैस्ट कोश्चन देखते हैं भाई कोश्चन नमबर चार मानो-सरीर की सबसे बड़ी गरंथी कौन सी है यह आपको पता होगा यक्रत है इसको लीवर भी केहते हैं लीवर निज हो गया ठीक है लीबर डेमेज होता है अगर आपको है तो तौचा थी कहे तोचले कि मानों सरीर की दूसरी सबसे बड़ी कौन सी है। इस भाद को यौध याद रखना ये इस वाद को बंगला देश की संसत का नाम क्या है देखिए मैंने आपको बता चुका हूं कि जितने भी देश हैं संसत के नाम मुद्रा के नाम राजभानी बिल्कुल चपेंगे हंड्रेट परसेंट चपेंगे आप लिखके रख लो टीक है यह ऐसे टॉपिक हैं जिन से सिप्ट वाले को जो पेपर होते ना सीबिटी कम्पूटर वेस्ट एकजाम जो होते हैं तो सभी सिप्टों में के कोश्चन डाल देता है बस यही काम हो रहा है अचकल ठीक है उसको तो सिर्क paper बनाने से मतलब है merit में आपको आना है तो जो easy topic है उनको आपको घिसना ही है किसी वहलाद में और जो tough topic है उनको आपको दूसरे studentों से ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा तभी आप merit में आवगे तो बंगला देश की संसत का क्या है बंगलाद इसकी संसत का नाम होता है जातिय संसत क्या है जातिय संसत है देखिए जैसे भारत की संसत का नाम क्या है संसत है तो बंगलाद इसकी क्या होगी जातिय संसत इरान की मजलिस पाकिस्तान की क्या होती है नैसनल असेमली होती है पाकिस्तान की नैसनल असेमली है रूस क आप सोजीम सोजीम उसकी प्रेंजत का नाम है लेकिन मैं इतना किलियर बोलता हूं भाई तीक है इसलिए कोशिस करता हूं मैं यहां लिख दू ठीक है अपने पास क्या है भी वीडियो बना रहा है सब मोबाइल से बना लेते हैं ठीक है क्योंकि संसादनों की कमी है अना तो उ आपको बिलकुल कॉल्ट में ऑलगा केलने द्याएं गारेंडस मन कन जारता है देखते हैं ऑर जितने वी सवाल लाता हूना I am style आ मैं से छाप रहा हूं तो एंट्री बर्कशाबन फिरी पाये जाते हैं तो 안懂 पर नंपर यदि पाये जाते हैं और देंट्री और्सला बिखेश्लेव्न आस्ट्रियंड क्या है क्विश्व लेंड है कि उत्तर पूर्वी तर्डपर, कुन से तर्डपर? उत्तर पूर्वी तर्डपर क्या पाये जाता है? ये डेंट्री वर्ट सब बन पाये जाते हैं, इससे ज़़ादा आपको याद रखने का नहीं है, टिक चलिए नेस्ट है, कांगो नदी को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो कांगो नदी को पहले जाइरे नदी के नाम से जाना जाता था याद रखना दोस्तों कांगो नदी को पहले जाइरे नदी के नाम से जाना जाता था अच्छा कांगो नदी आपने नाम सुना होगा तो ये तीन नदी बता रहा हूं और तीन रेखा बता रहा हूं जिन से कुस्टन आते हैं पहली चीज़ आद रखना कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है तो लिम्पो पो नदी कौन सी नदी करक रेखा को दो बार काड़ती है तो माही नदी और कौन सी नदी विश्वत रेखा को दो बार काड़ती है तो कांगो नदी ठीक है लिंपोपो मकर रेखा को माही करक रेखा को और कांगो विश्वत रेखा को ठीक और कांगो नदी को पहले किस नाम से जाना जा था दोस्तों भारत के प्रमु गवर्नर जनरल एवं बाइसराय टीक है मैंने एक टॉपिक बाइस स्टेटिक जीका का वीडियो बनाया है जब तक आप उस वीडियो को नहीं देखोगे ना तब तक आपको क्या रहेगा हमेशा कंफूजन ही रहेगा आज पढ़ोगे कल भूल होगे बाइसराय वाला टॉपिक इसलिए वीडियो जाके देख लेना प्ले लिस्ट में पढ़ा हुआ है ठीक स्टेटिक जीके वाले तो किसे भारत सरकार धिनियम 1858 के माध्यम से भारत का पहला बाइसराय बनाया गया था इसका सहीं उतना है लौर्ड कैनिंग यह याद र हो गया तो यह जो चलता है ना इसको आपको क्या बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा ठीक है इसके लिए वीडियो बना दिया है तो आध रखना 1858 पहली चीज़तों यह सिंपल सा कुश्चन यह है कि भारत का पहला बाइसराय कोन था तो लाट कैनिंग था यह है इसका मत बारत का गवरेनर जनरल कौन था तो यहीं लाट केनिंग था ठीक है यद रखना 1257 की कि गरांती और 1858 में के व 하루 यह 1359 के तहट गवरेनर जनरल के पतको बाइसराय बना दिया गए था और लाट कैनिंग के बना था भारत का पहला बाइसराय बना था नेस्ट कोश्चन देखते हैं कौन सा राज ये मसाला उत्पादन के लिए पहमस है या प्रिसिद्ध है तो इसमें बताने की कुछ सदूर नहीं है ये बहुत बच्चो वाला सवाल आया था केरल टीक केरल मसालों के लिए पहमस है टीक चलिए नेस्ट कोश्चन है भारती जीमन बीमा निगम की स्थापना किस अधिनियम के दौरा की गई थी इंडियन एकोनोमी का ये कोश्चन बनता है अभी पूछा गया था लैटेस्ट भारती जीमन बीमा निगम की स्थापना किस अधिनियम के दोर की गई थी तो भारती जीमन बीमा निगम की स्थापना दोस्तों आद रखना जीमन बीमा निगम अधिनियम 1956 की धारा तीन के तहत की गई है कितने की तहत धारा तीन भी आद रखना तो ICC क्रिकेट पूरु समीति के बरतमान अद्धियक्ष कोन है? ग्रेग बार्कले है कोन है? ग्रेग बार्कले है ICC किस थापना कब हुई थी? 1909 मु भूई थी और इसके बरतमान सदस कहाँ पर है? बरतमान सदस कितने है? 108 है चलिए इसका head quarter कहा है बता दीजिए अभी मैंने पिछली दो-तीन class में इसको पहाया हूँ ठीक चलिए next question है प्रधान मध्यान ने रेखा कितने देशों से गुजरती है तब से पहले बात तो भाई प्रधान मध्यान रेखा इको समझ लो इसको कहते है लंदन के आपको पता होगा गरीन से बती जिरॉ इसको कहते है प्रधान मध्यान रेखा क्या कहते हैं बाइस साफ मेरीडियन लाइन ठीक प्रधान मद्यान लेका कहते हैं ठीक है तो ये कितने देशों सुकर गुजरती है आफशन देखिए इसमें थे एक दो तीन और छे लेकिन इसका आंसर दोस्तों देखिए ये कोश्चन जैसा पूछा गया ना मैंने बैसे ही ल गुजरती है आठ देश कौन-कौन से है मैं आपको बता जिता हूं अगर आपसे पूछा जाए कि प्रधान मद्यान लेका कितने देशों को गुजरती है तो इसका आंसर होता है आठ टीक है अंटार्किक का महाधीद को मिलाके नौ टीक तो मैं आठों देशों को नाम बता गिन्गनम य के युनाइटिट गिंग्डम हो गया फिर फ्रांस हो गया फ्रांस के बाद स्पेन हो गया पहत आप कडिक याद हो जाती है किसी प्रकार से आपको भी याद हो जाएंगी लेकिन आपको तो देखना पड़ेगा नहीं सिमांग कंड रेका है तो बिलू लाइन जो है लेवलान और इजराइल के बीच परियाबरल संद्रा अधिन्यम का पारित हुआ था तो देखिए दोस्तों परियाबरल अधिन्यमपण पारित होता है 1986 में ओप्सन नमबर 20 का सही उत्तर होगा ठीक है अब देखिए दोस्तों मैं बन्रक्षा को बन्विभाग से संबन देते हूं तो बहुत सारी शीज़े पता है मैं आपको बता देता हूं ठीक है भारती बना दिनियम 1927 में आता है ठीक है इसके बाद बन जीब संदक्षल दिन संदक्षल अधिनियम का पारित हुआ था यह आप मुझे कमेंट करके बताना ठीक है मैं आपको बता दिया हूं ठीक है चलिए नैश कोचन सिहन किस तेश की राजवासा है तो सिहन दोस्तों सिरिलंका की राजवासा है ठीक है आपको पता था तो बहुत अच्छी बात और सिहन को मिला होगा सिहल किस देश की राजवासा है सिहल ठीक है चलिए नैश कोचन तमांग सेलो लोग गीत किस राजवासा से सम्मधित है तो तमांग सेलो लोग गीत किस राजवासा से सम्मधित है ठीक है याद रखना इसको आप सर्च करोगे नेट में जाके तो तमांग स बहुत दूर है ठीक है करनाट को बहुत दूर है और चैसी घड़ी भूधा दूर नेपाल शे 이ometric साथ आपको पूर Buddy Wald सेंसे भी आपको कई सबसे बड़ते हैं चाइनीश लोग पठाफट फटकाब का मुख्याला कहा है बताने की जूरूद नहीं है कितने बार पुला चुका हूँ और बिस्तुसास संक्टन की स्थापना कब होती है तो 7 अपरेल 1948 7 अपरेल 1948 को इसलिए 7 अपरेल को बिस्तुसास से दिबस भी मना जाता है और 194 के बरतमान में सदस्य है ठीक है चलिए फिर से बता दू एक बार और बिस्तुसास से तंग्ठन डवलू एच ओ वर्ल्ड हेल्थ और्कनाईजेशन इसका पूरा नाम है इसके स्थापना 7 अपरेल 1948 को होती है 7 अपरेल को होती है इसलिए बिस्तुसास दिबस मना जाता है और जिनेबा में इसका मुक्याला है और जिनेबा सुच्जर लेंड में आता है ठीक है चली नेश कोश्चन सुन्डा जल्डा मुनुमद्द किस समद्र को हिन्दमा सागर से जोडता है तो सुन्डा जल्डा मुनुमद्द दोस्ताद रखना किसको जोडता है हिंद माह सागर को जावा सागर से जोड़ता है जावा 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 हिंद माह सागर जावा ठीक है हिंद माह सागर सुन्डा जल्डवनुमत जोड़ता है और ये सुमात्रा दूप जो है इंडोनेसिया का ठीक है सुमात्रा दूप जो है इंडोनेसिया का ठीक है और चल् hypocrisy संब्सक्राइब करना था बताया है आत्म करके बहारत की प्रस्तावनारा को पिसने सम्मेदान के वह में कहा है और कमेंट करके बताईए ठीक है और आज का कोश्चन दोस्तों जो आपको उर्जावार मनाएगा ठीक है आपकी मेमोरी को चेक करेगा ठीक है अगर आपना पूरा वीडियो धान से देखा तो को इन दो सवालों के जवाब को देना है वो जो उन पुरत किस मंडल पा करती है ठीक है वीडियो बसंद आए होगा तो लाइक कर लेना चैनल को पहले वार आए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना थैंक्यू जहिन जय भारत